पुलिस चौकी पर ASI समय तेरा पुलिस कर्णवियों का कोन्यूक्त किया गया है वहीं किसी भी प्रकार की घटना पर नजर रखने के लिए गाउं के प्रमुक चुराहो और सड़कों पर CCTV भी लगाए जाएंगे गाउं के तीन युवकों पर प्रतिबंधात्मक कारवाई की गई है गाउं के असमाजिक तत्वों के अपरादिक रिकॉर्ड की जाच की भी शुरू की गई है जिनका अपरादिक रिकॉर्ड मिलेगा उन्हें जिला बदर किया जाएगा लोको बतादे कि इस गाउं में करीब साथ अल्वसंक्यक हिंदू परिवारों ने पलायन करने की चितावनी दी थी। इस पूरी घटना पर सरकार ने सक्ट अक्शन लेनी की बात कही है। अब जो इनकी समस्या है कि समय सिमा के अंतरगत कारवाई है उसमें आपको क्लेट सामने बताई दिया है कि इसमें समय सिमा के अंतरगत कारवाई की जाएगी। इसमें इनको बताया गया था कि हम लोग किसी भी आहलत में जो जिले की सामपरदाईक साहरत की सिती है और किसी को बिगाड़ने नहीं देंगे। इसमें जो भी निशन्स करने वाला होगा, जो भी कानून को अपने हाथ मेलेगा, जो भी क्रिएट करेगा, उन्हें खिलाफ कारवाई की जाएगा और कड़ी कारवाई हो। हम लोग पुर्देश के मुखमंत्री जी के अस्थानिय पुर्दिधी के रूपे सास की हम और इस्पी साब रखे हैं। और मुखमंत्री जी इतने चिंते थे कि सुबह इस्पी साब पस फोन भी आया था मुखा। तो एक तो ये बात मंद से निकाल दो कि एक आदमी गाओ छोड़के जाएगा। नहीं देपाइं, तो ये नहीं प्रशासन की होती है, किसी व्यक्ति आपकी नहीं हो. शुराना को केरोना बनाने वाले अभी मर्दिपृदेश में ऐसे लोग हैं। और मद्यपतेश में भारती अंता पालिटी की सरकार इस सिवराज सींग का सासन है किसी में हिम्मत नहीं है क्या रोना बना दे सोरा ना को महज भ्रह्म की इस्तिती में ये इस्तिती निर्मेत हुए बिसे जैसे ही संग्यान में आया तदकाल कलेक्टर एस वी को मौके में भेजा एक अस्थाई पुलिस चोकी का वाँ निर्मान कर दिया दस लोग मैं सविस्पेक्टर के उसमें रहेंगी गाओं के अंदर अवैद रि लोगों को मिलाके एक समिती बना दिया जिस लडी ओपी रहेंगे दोनों समाज के दो दो लोग रहेंगे तो आपको बता दे कि आपको ये गाओं का विवाद क्या है तो दो समुदाएं हैं जिनके बीच में ये पूरा विवाद है सुराना गाओं के अलब संक्यक परिवारों ने गाओं छोडने की जिताब नी दिया है करीब साथ हिंदू परिवारों ने घर के बाहर मकान बेचने की बात लिखी है सुराना के साथ हिंदू परिवारों ने दिवार पर लिख दिया है कि यहां से जो हम घर छोड़ना चाहते हैं यह मकान बिकाओ है और इस पूरी खबर पर हमारे समवादाता दलजीत जुड़ गए हैं उन से हम जादा जानकारी लेते हैं और पूछते हैं कि अभी वहाँ पर कैसे हालात हैं और आकर इतना यह मामला कैसे बढ़ गया क्योंकि बिचाओ में शाशन प्रशाशन को आना पड़ा हमें पूरी जो बात है पूरी तफसिल से समझाईए तेकि शाइदा जैसा कि मैं आपको बता दू यह मामला जो एक छोटे से विवाद से स्टार्ट हुआ जिसके बाद में एक समुदाय दौरा कलेक्टर को ग्यापन दिया गया और अपने पलायन की बात बताएगी जिसके बाद परक्शाशन हरकत में आया और सोशल मीडिया के मादम से इस कुछ बात को इतना तूर मिलता गया कि यह बात एक गाउं से निकल के शहर नहीं शहर से पुरे देश में फैल गई जहां तक है प्रिशाशन ने हस्ता शेफ करने के बाद में वहाँ पर समझाश भी दी थी वहाँ पर बेठा के दोनों पक्षों को समझाया था कि जो भी विवाद है उसको समाफ कर लिया जाए इस साथ के पलायन से कोई वो नहीं होगा और उसके बाद में जब ग्रह मंत्री ने प्रिशाशन को सक्त कदम उठाने के निर्देश दिये तो अब वहाँ पर पुलिश्चों की खोल दी गई है दोनों ही समुधाय के लोगों की एक समीती बनाके वहाँ पर उनमें मज्यस्ता और आपसी भाईचारे से रहने के लिए उनसे अनुरोद भी किया गया है और अभी इस्तिती जो है धीरे-धीरे समाने होती नजर आ रही है प्रिशाशन ने जो समाजिक सत्वे थे जो वहाँ पर मिस गाइड कर रहे थे कोई भी तरएं के विवाद करेड़ करने वा़े से उनकर खिलाज सक्त करवे करने की शुरूआ दी रही है वहाँ पर आतिकर्मन मुक्त किया जा रहा है जल्द से जल्द जो भी प्रिकरन है समाप्त किया जाए इस है पिहल की जा रही है तो खुद ग्रह मंतरी इस पूरे गाओं के उपपर अपनी नजर बनाया हुए है पल पल की वो अपडेट ले रहे हैं जिला परशाशन के अधिकारियों उसके दलजीत एक चीज और बताईए कि अभी पता लगा है कि कोई वहाँ पर कारवाई भी हुई है कोई अवैद अतिकरमन था उसको भी तोड़ा गया है इसके अलावा जब वहाँ पर दोनों वरगों की लोगों को बिठाया गया फिर वहाँ पर दोनों वरगों की एक कमेटी भी इसको लेकर क्या कुछ जानकारी देंगा आप? नालियों पर अतिकरमन था या इस तैब से था उसको खतम किया जा रहा है प्रिशाशन द्वारा अमुदाय के द्वारा परेशान करने और इससे मजबूर होकर गाउं से पलायन करने की शुकायत के बाद जिला प्रसाशन में हड़कंप रहा और आपको बता दें कि मुखे मंत्री शिवरा सिंग चौहान निबीर अतलाम कलेक्टर पुर्शोत्तम अगरवाल और एस पी अनकारी लेने के लिए कहा और बकायदा महाँ पर चौपाल लगाए गई दोनु समुदाय के लोगों से बात की गई और उनकी अपना अपना पक्ष रखने के लिए कहा गया